Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, केरला स्टेट के लिए Counselling के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। जो कैंडिडेट्स केरला स्टेट में admission लेना चाहते हैं, चाहे वो केरला के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हो, वहाँ के government कॉलेज में admission लेना चाहते हैं, या फिर ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स हो जो केरला स्टेट के private medical college में admission लेना चाहते हैं, तो उनके लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। ऐसे कैंडिडेट जिनकी अभी भी उम्मीद है कि री नीट हो सकती है और ये registration इससे पहले ही कैसे स्टार्ट हो गए, अभी री Result आया नहीं है, तो मैं उनको बता दूँ कि इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। केरला के registration counseling के लिए पहले ही स्टार्ट हो जाते हैं। ये पहले एक बार ओपन हो चुके हैं Exam से पहले और ये फिर से रीओपन किया है, लेकिन ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है। इसके बाद केरला स्टेट के फॉर्म रीओपन नहीं होंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर में देखने में ये आया कि ये दो ही बार ओपन होते हैं, एक Exam से पहले ओपन होते हैं और एक Result के बाद में ओपन होते हैं। तो ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है, nineteen of June 24 last date है। इसके बाद में केरला के लिए Counselling के लिए कोई ऑप्शन नहीं बचेगा फॉर्म registration के लिए, Counselling registration के लिए। तो जिन कैंडिडेट ने पहले registration कर, कर रखा है केरला स्टेट में, उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है। जिन्होंने registration नहीं किया है वो फ्रेश registration यहाँ कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर यह बताऊँगा कि इसकी सीट्स क्या है, Fees क्या है, Cutoff क्या है, पहले क्या रही थी, और अदर information भी मैं इस वीडियो में आपको यहाँ पर दूँगा। तो इसमें जो ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स हैं वो एलिजिबल हैं यहाँ के private कॉलेजेस में। तो यहाँ सबसे पहले हम एक बार ये नोटिस देख लेते हैं। नोटिस के लिए जो इसकी साइट है C E E dot Kerala dot G O V dot in oblique K E M two zero two four oblique, तो ये इसकी वेबसाइट है। इस पे आप प्रोस्पेक्ट भी देख सकते हैं और नोटिफिकेशन एंड government ऑर्डर्स में सारे नोटिफिकेशन इसमें आते हैं। तो पहले एक बार इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो नोटिफिकेशन एंड government ऑर्डर पर हम क्लिक करेंगे, तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये थर्टीन जून ट्वेंटी फोर का नोटिफिकेशन है। तो एक बार देख लेते हैं। इस नोटिफिकेशन में ये लिखा हुआ है कि fresh online applications are invited for admission to. अभी इसमें जो admission होते हैं वो आर्किटेक्चर वगैरह उनके लिए भी होते हैं और medical कोर्सेज के लिए भी होते हैं। तो केरला स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट जिन्होंने आर्किटेक्चर के लिए यहाँ registration कर रखा है वो medical के लिए भी registration कर सकते हैं, जिन्होंने नीट का Exam दिया है और वो क्वालिफाई हो गए हैं। तो ये जो mbbs के फॉर्म हैं ये सभी के लिए स्टार्ट हैं जो केरला के private medical college में admission लेना चाहते हैं या फिर वहां के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं। जो private medical college में admission लेना चाहते हैं उनके लिए 15% seat यहाँ रिजर्व है और उसमें सभी स्टेट कैंडिडेट एलिजिबल हैं। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी फॉर्म की वो नाइनटीन्थ जून 24 शाम 6 बजे तक रहेगी। इसके बाद में कोई भी फॉर्म इसमें एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अप्लाई करने के लिए आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे। मैं आपको आगे प्रॉपर बता दूँगा कि कैसे आपको यहाँ अप्लाई करना है। इसमें जिन्होंने ऑलरेडी कर रखा है, जो केरला स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं, जिन्होंने आर्किटेक्चर के लिए किया है, ओनली medical के लिए करना चाहते हैं, तो वो एड course में जाकर के इसमें कर सकते हैं, जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं केरला के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट।
एप्लीकेशन Fees का पेमेंट आपने यहाँ करना है और इसके बाद में जो इसकी लास्ट डेट मैंने आपको ये बताई दी है कि कितनी तारीख को आप कितनी तारीख तक इसकी फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके हेल्पलाइन नंबर की जरूरत है तो यहाँ हेल्पलाइन नंबर लिखे हुए हैं, इस पर आप फोन भी कर सकते हैं इसमें। अब इसमें आपको registration कैसे करना है वो बता देता हूं मैं पहले। तो इसकी वेबसाइट पर हम जाएंगे। registration से पहले मैं आपको एक और बता दूं कि इसका जो registration है वो अभी एक दो दिन में ही स्टार्ट हो जाएगा। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक स्टार्ट हुआ नहीं है, ये एक दो दिन में स्टार्ट होने वाला है। तो इसकी वेबसाइट पर आप तो या तो registration यहाँ से कर सकते हैं, C W dot Kerala dot G O V dot in इस वेबसाइट पर विजिट करके यहाँ न्यू registration का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको इस वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं होता है तो ये भी वेबसाइट आप यूज कर सकते हैं, C W dot Kerala dot G O V dot in oblique K E M online two zero two four oblique. इसमें रजिस्टर्ड हेयर पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से रजिस्टर्ड हेयर पर क्लिक करेंगे तो registration का विंडो ओपन हो जाएगा। मैं आपको आगे बताता हूं कि आपको कैसे registration करना है इसमें। इसका प्रोस्पेक्ट भी आप यहाँ प्रोस्पेक्ट पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो प्रोस्पेक्ट 24 के लिए रिलीज कर दिया गया है, इसमें आप प्रोस्पेक्ट चेक कर सकते हैं। इसकी जो टोटल सीटें हैं 23 के लिए 323 सीट्स थी जो ऑल इंडिया के अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ के private medical college में admission ले सकते थे। तो private medical college के लिए जो ओपन seat है, ओपन कोटा है, वो 323 सीट्स हैं इसमें। अब हम बात करते हैं इसकी Fees की। तो ये 19 कॉलेजेस हैं यहाँ के private कॉलेजेस जिनमें other state candidate open seat पर admission ले सकते हैं। तो इनमें जो Fees है वो 23 का Fees इस प्रकार से है, 24 का Fees रिलीज होगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। Cutoff की एक बार बात करें तो first round की Cutoff 2023 की 555 रही थी, second राउंड की 539 रही थी, थर्ड राउंड की 531 रही थी और stray round की 566 मार्क्स Cutoff रही थी यहाँ की। इस बार की Cutoff की बात करें तो इस बार काफी Cutoff जा सकती है। मैं आपको इसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, केरला, कर्नाटका, छत्तीसगढ़ Cutoff के लिए क्या Cutoff जा सकती है, यूपी स्टेट के लिए भी। तो अगर आपको इसके बारे में, Counselling के बारे में और जानकारी चाहिए तो हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तीन बुक्स का लिंक अवेलेबल है, वो बुक्स आप डाउनलोड करके आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। State quota में हमने सभी ओपन स्टेट्स के बारे में बता रखा है, स्टेट Counselling के बारे में बता रखा है, उसमें बॉन्ड वगैरह किस प्रकार से कितने Cutoff वगैरह गई है प्रीवियस राउंड में, तो इस प्रकार से हमने चॉइस लिस्ट भी दे रखी है ट्वेंटी के लिए और इसमें round wise, category wise cut off दे रखा है, अलग अलग स्टेट का प्रोसीजर अलग अलग है, वो भी हमने इसमें सारा समझा रखा है। तो इस बुक की आप हेल्प ले सकते हैं। ऐसे ही हमने all india quota की बुक में भी सारा सब कुछ समझा रखा है। ayush वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है जिसमें ये सारी फैसिलिटी ऑल इंडिया की बुक में भी समझा रखी है हमने। तो ये हमारी बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट W W W dot Chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं इन बुक्स को।
तो अब हम बात करें कि registration आपने कैसे करना है यहाँ के लिए। तो registration के लिए आप रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे यहाँ इस वेबसाइट पर जाने के बाद में। जैसे ही रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे, ये पुराना मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें यहाँ डेट नई आ जाएगी, 19 जून आ जाएगा यहाँ पर। ये आपको फॉर्म चार पाँच स्टेप में फिल करना है, चार स्टेप तक अपलोड इमेज एंड सर्टिफिकेट तक करना है और पांचवें स्टेप में प्रिंट ले लेना है जो आपने application form फिल किया है उसका। तो इस पर आप क्लिक करेंगे सभी चेक बॉक्स पर, प्लीज प्रोसीड फॉर registration पर यहाँ क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही registration पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपने mobile number, candidate name, date of birth ये सारा टाइप करने के बाद रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करेंगे आपकी information यहाँ शो होगी, सही है तो कंफर्म पर क्लिक कर दें। आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद में आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ शो हो जाएगा, उसको आप राइट डाउन कर लिया करें। और इसके बाद में आपने इस प्रकार का फिल application form का आपके पास में लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में किस course में आपने करना है, तो अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ medical एंड अलाइड हेल्थ में क्लिक करेंगे, सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही सेव एंड उस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर सेंटर आउटसाइड ये तो सीई के लिए है, ये आपके पास ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा तो इसको स्किप कर दें। सेव एंड प्रोसीड पर आगे आप क्लिक करें। इसके बाद यहाँ आपकी जो डिटेल है यहाँ फिल कर दें, इसमें नेशनलिटी, नेटिविटी और आधार कार्ड वगैरह इसमें आप फिल कर दें यहाँ पर। और इसके बाद में father details, mother details fill कर दें। इसके बाद एड्रेस फिल करें यहाँ पर, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करें यहाँ पर, क्वालिफिकेशन वगैरह ये फिल करें यहाँ पर। और इसके बाद में यहाँ रिजर्वेशन की डिटेल आपके लिए लागू नहीं है, यहाँ अदर रिजर्वेशन डिटेल भी अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए लागू नहीं है, इनकम डिटेल भी लागू नहीं है यहाँ पर, अकाउंट डिटेल यहाँ फिल कर दें, आपके अकाउंट नंबर की डिटेल फिल कर दें यहाँ पर। और आगे पे एप्लीकेशन Fees पर क्लिक करें। मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि इसमें एक ऑप्शन आएगा अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए एन के टू पर आपको अप्लाई करना है, यानी कि नन केरलाइट टू पर आपको अप्लाई करना है, नन केरलाइट second पर आपको अप्लाई करना है एन के second पर। जो अदर स्टेट कैंडिडेट है वो एन के second में ही यहाँ कंसीडर किए जाते हैं। अब आपको एप्लीकेशन Fees यहाँ पे करनी है, यहाँ six hundred rupees plus tax है यहाँ Fees का, आ, तो यहाँ पर सॉरी सिक्स ट्वेंटी फाइव है यहाँ पर, तो सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज आपको पे करना है यहाँ पर। तो सिक्स ट्वेंटी फाइव पे करने के बाद में इस प्रकार से आप पे कर सकते हैं। और इसके बाद में आपको अपलोड इमेज और सर्टिफिकेट पर यहाँ अपलोड करना है, तो इमेज में आपकी फोटो और इसके बाद में सिग्नेचर अपलोड करने हैं। और डॉक्यूमेंट्स में क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए अपलोड करना है। और ये दोनों करने हैं, क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट पहले अपलोड करना, फिर date proof of date of birth में यहाँ टेंथ का करना है। और प्रूफ ऑफ नेटिविटी में आप ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ अपलोड करें। जिन बच्चों के पास में ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं है वो पासपोर्ट वगैरह ये यहाँ अपलोड कर सकते हैं। तो अदर स्टेट कैंडिडेट को यहाँ ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है। अगर ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं है तो पासपोर्ट या अदर जो आईडी है आपके पास में वो अपलोड कर सकते हैं प्रूफ ऑफ नेटिविटी के कंडीशन में। इसके बाद में आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो गया है। यहाँ आपको सब कुछ दिखा देगा कि आपने ऐसा किया है, अपने डॉक्यूमेंट्स का भी यहाँ आप व्यू देख सकते हैं। इसके बाद में आप प्रिंट ले सकते हैं और अपलोड सर्टिफिकेट का भी व्यू देख सकते हैं। इसको प्रिंट को भेजने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार से आपका प्रिंट आएगा, एप्लीकेशन नंबर आएगी, इसको अपने फर्दर रेफरेंस के लिए आप रख लें यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये जानकारी थी केरला स्टेट्स के बारे में। क्या कट ऑफ रह सकती है इसका मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि ओपन स्टेट की क्या कट ऑफ रहेगी। अगर आपने पहले registration नहीं किया है तो केरला स्टेट की Counselling का ये लास्ट ऑप्शन है आपके लिए, ये registration कर सकते हैं। बाकी जो Counselling की अपडेट है वो मैं आपको देता रहूंगा। अभी आप देख ही रहे हैं, अभी सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग्स चल रही हैं। आज भी सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग है, जो फॉरवर्ड केसेज हैं, other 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 high court से केसेज आ रखे हैं, उनकी हियरिंग है। उसके बाद में मैं आपको बता दूं कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट का कल का डिसीजन था उसमें भी एनटीए ने एक नोटिस दे दिया है और एनटीए ने नोटिस दे के ये बता दिया है कि जो स्टूडेंट Exam देना चाहते हैं उनके मेल पर हम ये भेज देंगे, उनका पुराना स्कोर कार्ड भेज देंगे कि कितना स्कोर आ रहा है, वो देना चाहें तो दे सकते हैं। उनका लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। अगर वो नहीं देंगे तो पुराने वाला स्कोर ही उनका वैलिड रहेगा, जो स्कोर उनके मेल पर भेजा जाएगा। तो ये नोटिस आप एनटीए की वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं। तो ये जानकारी थी केरला स्टेट के बारे में। बाकी जानकारी जैसे भी होगी हम आपको इन्फॉर्म करवा देंगे। बाकी जाते जाते आपको ये बता देता हूं कि Counselling के बारे में अगर आपको जानकारी लेनी तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, लेकिन वो लिमिटेड हैं, यानी कि हम बाद में अनाउंस कर देंगे कि अभी हमारी पेड सर्विस खत्म हो चुकी है, क्योंकि हम लिमिटेड स्टूडेंट को ही लेते हैं पेड सर्विस के लिए। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।